हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guruji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के 16 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे, इसलिए आप video के अंत तक बने रहिएगा। तो इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, देखिए जैसे कि प्रश्न हम लोगों के सामने दिया गया है कि मेज है, कुर्सियां हैं, उसके बाद फर्नीचर, और यहाँ पर चार ऑप्शन है दोस्तों, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा बनेगा। और भी प्रश्न है देखिए जैसे ए एन, उसके बाद इसका संबंध लिखा है बी ओ, उसी प्रकार से एल वाई का संबंध क्या अगर क्वेश्चन मार्क है तो वहाँ पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा भरा जाएगा। और भी प्रश्न है दोस्तों, ये देखिए जैसे भूख का संबंध भोजन लिखा है तो उसी प्रकार से करा है कि रोग का संबंध क्या होगा, और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है तो वहाँ पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो इसी तरीके के प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे। अलग अलग चैप्टर से इस video में प्रश्न को शामिल किए हैं। टोटल 16 प्रश्न है जो कई बार एग्जाम में रिपीट कर चुका है, क्योंकि कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं। और ये पार्ट नंबर हम लोगों का 221 है दोस्तों, जिसने पार्ट 220 तक नहीं देखे चैनल पे जाके video सेक्शन में देख लीजिए, क्योंकि सारे पार्ट मोस्ट रिपीटेड प्रश्न का। और जो एजेंसियां कंडक्ट करा रही बिल्कुल अभी इसी तरीके के पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं और बार बार एग्जाम में रिपीट कर रहे हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं बारी बारी से सारे क्वेश्चन को कि पहला क्वेश्चन क्या करा और कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न। इनमें से आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो SSC के एस्पायरेंट हो, bank, railway, CGL, LP technician, DFCCIL, MTS, CHSL, CPO, SSC, GD, CISF, UKPSC, DSSB, CTET, IB, SSC, stenographer, DRDO। यदि आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस, दरोगा, navy, Agniveer, GD, bank PO clerk, group D, NTPC, RPF, army, SSB, ITBP, CRPF, या आप किसी और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो बिहार सचिवालय, Bihar police, UPSI, Delhi head constable, Rajasthan police, Haryana SSC, patwari, LIC, MTS, havildar, forest guard, MP police, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह video सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से कैसे करेंगे इस तरीके के। और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन दिया दोस्तों हम लोगों के सामने, काफी बार ये प्रश्न अलग अलग एग्जाम में देख चुके हैं कि रिपीट कर चुका है। तो देखिए जैसे यहाँ पर दिया दोस्तों कि भोजन का संबंध, यदि भूख का संबंध भोजन है तो उसी प्रकार से रोग का संबंध क्या होगा, क्या होगा यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, उसी जगह पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा भरा जाएगा। तो ये देखिए हम आपको तरीका बताते हैं कि यहाँ पर कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न। जिस प्रकार से दोस्तों ये देखिए हम लोगों का अगर यहाँ पर देखा जाए कि भोजन के द्वारा हम लोगों का क्या होता है दोस्तों, भूख मिटता है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस जगह क्या हो जाएगा दोस्तों, औषधि हो जाएगा। यानी कि औषधि के द्वारा हम लोगों का क्या होता है, रोग को क्या करते हैं, निदान, यानी कि रोग रोग को क्या करते हैं दोस्तों, यानी कि निदान में औषधि काम आता है। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर दूसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। काफी बार अलग अलग एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है अभी तक, बस आपको तरीका को समझना यहाँ पर हुआ क्या और कैसे इस प्रश्न को आंसर करें। जिस प्रकार देखिए भोजन के द्वारा हम लोगों का भूख क्या होता है दोस्तों मिटता है, उसी प्रकार से यहाँ पर रोग जो है औषधि के द्वारा हम लोगों का क्या होता है, यानी एक तरीके से क्या होता है दोस्तों, औषधि के द्वारा रोग को क्या होता है, निदान मिलता है, यानी कि एक तरीके से मिटाने का काम होता है। तो इस तरीके से इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका दूसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे कि इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बस इतना याद रखना है कि जिस प्रकार भोजन के द्वारा भूख मिटता है तो उसी प्रकार से हम रोगों रो यानी कि रोग जो है दोस्तों यानी औषधि द्वारा हम लोगों का निदान मिलता है। तो ऑप्शन नंबर दूसरा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, काफी इंपॉर्टेंट अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे कह रहा है कि मेज है, कुर्सियां हैं, फर्नीचर, ये भी प्रश्न काफी बार देखा गया है अलग अलग एग्जाम में। तो ये देखिए हम आपको तरीका बताते हैं यहाँ पर कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न। सबसे पहले क्या होगा दोस्तों, एक बड़ा जैसा इस तरीके से हम लोग क्या कर लेंगे, गोला बना लेंगे, और यही गोला हम लोगों का कि, किसका निर्माण करेगा, तो इस गोले का नाम हो जाएगा दोस्तों क्या, तो यहाँ पर कर लीजिए फर्नीचर। इसको क्या कर लेंगे दोस्तों, हम लोगों का क्या हो जाएगा, यही गोला हो जाएगा हम लोगों का फर्नीचर हो जाएगा। तो इसको कर लीजिए दोस्तों, यानी ये गोला हम लोगों का हो चुका है क्या, फर्नीचर। उसके बाद एक हो जाएगा हम लोगों का किसका गोला दोस्तों, मेज का हो जाएगा। तो इसी के अंदर आएगा और इसको क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। उसी प्रकार से एक दूसरा गोला हम लोगों का बनेगा दोस्तों, दूसरा गोला हम लोगों का क्या बनेगा, कुर्सियां का। तो यहाँ पर कर लीजिए दोस्तों, एक बन जाएगा हम लोगों का क्या, कुर्सियां का। तो इस तरीके से इस डायग्राम बनेगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, कुर्सियां का। तो इस तरीके से देखा जाए तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर इस प्रश्न का क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। बस तरीका को समझना कि फर्नीचर के अंदर में क्या आ जाएंगे हम लोगों का, मेज और कुर्सी। तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे किस तरीके के प्रश्न आए तो कैसे करेंगे। मोस्ट रिपीटेड प्रश्न दोस्तों काफी बार इस तरीके से आया है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए जैसे कह रहा है कि ए एन का संबंध लिखा है बी ओ, उसी प्रकार से एल वाई का संबंध क्या होगा। तो जल्दी से video को पॉज कर ले जा रहा, आप अपने से ट्राई कीजिए क्या आप, आप आपसे हो रहा है कि नहीं हो रहा, और कॉमेंट करके बताएंगे कि कितने प्रश्न आपने सही कर पाए हैं इस पार्ट में। तो ये देखिए जैसे ए और क्या है दोस्तों हम लोगों का एन, तो यहाँ पर ए एन और यहाँ पर जैसे कि अनुपात का चिन्ह, उसके बाद लिखा है बी और ओ, यहाँ पर जैसे समानुपात का चिन्ह लिखा है। ये देखिए एल और वाई, तो आगे कह रहा है कि इस क्वेश्चन मार्क के जगह क्या आएगा, यही बात आपको बताना है। तो ये देखिए हम आपको तरीका समझाते हैं दोस्तों, यहाँ पर हुआ क्या और कैसे करेंगे। ये देखिए ए से यदि हम लोग बी पे जाएंगे तो क्या करना होगा, तो एक लेटर क्या करना होगा दोस्तों, जोड़ना होगा, क्योंकि ए के बाद क्या होता है, बी होता है। उसी प्रकार से यदि एन से यदि ओ पे जाएंगे तो यहाँ पर क्या करना होगा दोस्तों, एक लेटर प्लस करना होगा, क्यों, क्योंकि एन के बाद हम लोगों का ओ होता है। उसी प्रकार से यहाँ पर कर दीजिए दोस्तों, यानी कि देखिए एल से यदि आगे जाएंगे तो एक लेटर प्लस कर देंगे तो एल के बाद हम लोगों का क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा। इस जगह पर क्या आएगा, एम आएगा।
उसी प्रकार से y में क्या कर देंगे दोस्तों, एक लेटर प्लस कर देंगे तो y के बाद हम लोगों का क्या होता है, z होता है, तो m और z। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बस तरीका को समझना है कि यहाँ पर हुआ क्या और कैसे इस प्रश्न का आंसर किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, चौथा नंबर क्वेश्चन दिया है कि लुप्त संख्या ज्ञात करें, यानी मिसिंग नंबर से संबंधित प्रश्न है। ये क्वेश्चन मार्क जो इस जगह पर दिख रहा है वहां पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा भरा जाएगा, यही बात आपको बताना। तो देखिए कैसे किया जाएगा इस तरीके बताना, या तो आप इधर से चल सकते हैं, यानी छः और आठ को ऐसा क्या करें जो बारह हो जाए, उसी प्रकार बारह और नौ को क्या करें चार हो जाए, उसी प्रकार से दस इसको क्या करें यहाँ हो जाए। या आप कैसे चल सकते हैं दोस्तों, इधर से चल सकते हैं, यहाँ से, यानी कि या तो स्क्वायर करके देखिए, गुना करके देखिए, जोड़ करके देखिए सभी संख्या, या स्क्वायर करके कुछ घटाइए, गुना करके कुछ घटाइए, जोड़ करके, इस तरीके से आपको कर करके सोचना होगा, तभी इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या भरा जाएगा इस तरीके से। तो हम आपको यहाँ पर तरीका बताते हैं दोस्तों कैसे इस प्रश्न का आंसर, यानी कि यहाँ पर चला है इधर से ही चला है और कैसे चला है, तो आप अपने से एक बार ट्राई कर लीजिए कि आपसे हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये देखिए उसने क्या किया दोस्तों, गुना कर दिया है छः, गुना क्या कर दिया दोस्तों बारह, गुना क्या कर दिया दोस्तों दस। जैसे ही तीनों को गुना कर देंगे दोस्तों तो हम लोगों का सात सौ क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा। उसी प्रकार से आप इसमें गुना कर दीजिए दोस्तों, ये देखिए इसको यहाँ से यहाँ तक कर देंगे, इसमें इसी प्रकार से यहाँ पर आप क्या कर देंगे, गुना कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर गुना कर देते हैं आठ गुना क्या दोस्तों हम लोगों का नौ गुना क्या पाँच, जैसे ही गुना कर देंगे तो हम लोगों का कितना हो जाएगा तीन सौ क्या हो जाएगा दोस्तों साठ हो जाएगा। तो उसी प्रकार से जिसका निकालना है तो उसमें क्या कर दीजिए दोस्तों, गुना कर दीजिए, यहाँ से यहाँ तक आखिर गुना करेंगे। ये देखिए इस जगह पर कर देते हैं, जैसे कि बारह गुना क्या दोस्तों हम लोगों का चार और यहाँ पर है क्वेश्चन मार्क। और गुना करने के बाद हम लोगों के सामने कितना आना चाहिए, तीन सौ क्या आ जाना चाहिए दोस्तों, छत्तीस आ जाना चाहिए। तो आखिर उस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या रखेंगे जो कि हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर कर रहे हैं, बस आप ध्यान दीजिएगा। बरचोक कितना हो जाएगा दोस्तों, अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस गुना क्वेश्चन मार्क की जगह अगर नौ रखेंगे तो यहाँ पर अगर नौ रखेंगे तो नहीं हो पाएगा। अगर हम लोग बारह रखेंगे दोस्तों तो आठ दूना सोलह लग रहा है कि हो जाना चाहिए। अगर हम लोग यहाँ पर बारह रख देंगे तो क्या हम लोगों का हो पाएगा? अगर हाँ, अच्छा अच्छा बारह रखेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आ, सात रख के देखते हैं तो यहाँ पर अगर इस जगह पर सात रख के देखते हैं क्या हम लोगों का 336 हो पाता है कि नहीं हो पाता है। एक बार करके देखिए कि 336 हो रहा है कि नहीं। तो आठ सते कितना हो जाएगा, छप्पन करीब छः हासिल रहा पाँच, और सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का यहाँ पर देखा जाए तो अट्ठाईस और पाँच कितना हो जाएगा, ये देखिए सात अठे छप्पन करीब छः हासिल इधर पाँच, तो सात चौके क्या हो जाएगा अट्ठाईस। हाँ तो बिल्कुल हम लोगों का हो जा रहा है दोस्तों, यानी कि इस प्रश्न का आंसर यानी कि देखिए तीन सौ कितना आ जा रहा है, छत्तीस हो जा रहा है, इधर भी हम लोगों का तीन सौ क्या आ जा रहा है, छत्तीस हो जा रहा है। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका तीसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा हम लोगों का, सात आएगा। यहाँ पर जो दिख रहा है इस जगह पर क्या आ जाएगा, सात। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा इस पर। बस करना कुछ नहीं, सभी संख्या को गुना कर दिया है और इतना बड़ा संख्या आ गया। सभी संख्या को गुना कर देंगे इतना बड़ा संख्या आ जाएगा, सभी संख्या को गुना कर देंगे तो इतना बड़ा संख्या आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यानी क्वेश्चन मार्क की जगह क्या भरा जाएगा, सात भरा जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने दिया गया कि दिए गए समूह में बेमेल आकृति की पहचान करें। बेमेल का मतलब ये होता है कि चार में से तीन किसी तरीके समान, एक अलग है। कौन सा एक अलग है यही बात आपको बताना है। तो ये देखिए सबसे पहले इसमें देखिए कि आखिर कौन सा अलग आ रहा है। तो यहाँ पर हम आपको बताते हैं, तो आप जरूर ट्राई किए होंगे कि देखिए एक यानी ये दोनों आकृति के ये दोनों जो आकृति दिख रहा है दोस्तों, इसके बीच में क्या गो खाली है, यानी एक और एक दो गो। उसी प्रकार से ये देखिए ये दोनों आकृति के बीच में क्या गो खाली आ रहा है त्रिभुज, यानी कि दो गो इधर भी दो गो इधर भी। उसी प्रकार से देखिए दोनों बगल बराबर आ रहा है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी देखा जाए दोस्तों, यानी ये दोनों आकृति के बीच में दो गो खाली त्रिभुज, यहाँ भी दो गो खाली, लेकिन इसके बीच में देखिए एक ही आ रहा है किसके, तो ऑप्शन नंबर थर्ड में क्या आ रहा है दोस्तों, ये देखिए इधर तो हम लोगों का तीन गो हो जा रहा है और इधर एक गो, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बेमेल का मतलब ये होता है कि चार में से तीन किसी तरह के समान होगा, एक अलग होगा। तो कौन सा अलग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। क्यों? क्योंकि देखिए सभी आकृति में हम लोगों का क्या है दोस्तों, दो गो त्रिभुज इधर हो रहा है, दो गो त्रिभुज इधर हो रहा है, यानी बराबर है। उसी प्रकार से इधर भी दो गो त्रिभुज, इधर भी दो गो त्रिभुज, यानी कि सीधा सीधी जो आकृति पेंट किया है उसके इस साइड में। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पर भी लेंगे तो दो गो त्रिभुज इधर भी दो गो त्रिभुज इधर भी दो, लेकिन इसमें कहाँ हो पा रहा है, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने दिया गया है, करें यदि प्लस का अर्थ क्या है दोस्तों, गुना, तो जहां कहीं प्लस दिखेगा उसके जगह आपको क्या लेना है, गुना ले लेना है। माइनस का अर्थ लिखा है दोस्तों प्लस, और गुना का अर्थ क्या है, लिखा है भाग, तो गुना के जगह क्या ले लेंगे, भाग ले लेंगे। उसी प्रकार से फिर कह रहा है दोस्तों भाग का अर्थ क्या है, माइनस है, तो भाग के जगह क्या लेना, माइनस। तो जो इक्वेशन दिया है उस इक्वेशन को नोट करके और आप सरल कर दीजिए। तो यहाँ से स्टार्ट है, ये देखिए दस, पहले वहां पर दस आप भूलिए नहीं कि वहां पर दस लिखा आगे में दस, उसके बाद लिखा है प्लस, ये देखिए तो पहले आप हाँ तो पहले पूरा के उतार लेते हैं, दस प्लस पाँच गुना क्या दोस्तों हम लोगों का दस, भागा क्या लिखा हम लोगों के सामने दो माइनस पाँच। अब इसको चेंज करते चलिए कि आखिर किस किस जगह क्या लेने के लिए कहा। अभी देखिए ना दस लिखे तो दस यहाँ पर लिख दिए, अब प्लस के जगह क्या लेने के लिए कहा है तो प्लस के जगह गुना, तो यहाँ पर गुना हो जाएगा पाँच। उसके बाद गुना के जगह क्या लेने के लिए कहा है तो भाग, यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का भाग। उसी प्रकार से आगे जैसे ही बढ़ाएंगे, ये देखिए यहाँ पर आगे जैसे बढ़ाते आगे करते चलिए दोस्तों, जैसे जैसे कहा रहा है वैसे वैसे चिन्ह को परिवर्तन। और उसके बाद भाग के जगह कह रहा है कि माइनस, तो माइनस यहाँ पर दो ले लेंगे और माइनस के जगह क्या लेने के लिए कहा है तो प्लस पाँच। बस इसी को आप सॉल्व कर दीजिए दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। ज़्यादा इसमें कहानी कथा करने की आवश्यकता है ही नहीं। तो देखिए सबसे पहले किसका काम होगा दोस्तों, भाग का काम होगा। तो यहाँ पर भाग यानी कि ये देखिए हम लोगों का इस तरीके से भाग होगा दोस्तों। यहाँ पे समझाने का प्रयास करते हैं, दस गुना ई पाँच हो जाएगा तो ई जो दस भागा है तो कहाँ चल जाएगा दोस्तों, नीचे चल जाएगा, तो नीचे दे देंगे। उसके बाद माइनस दो प्लस क्या हो जाएगा दोस्तों, पाँच हो जाएगा। देखिए ना ये भागा रहेगा तो कहाँ चल जाएगा, नीचे चल जाएगा। तो इसको कटा कटा दीजिए दोस्तों, ई दस से ई दस कट जाएगा तो इधर हो जाएगा ई देखिए तो हम लोगों का अगर देखा जाए तो हाँ, तो यहाँ पर जैसे ही इसको सॉल्व कर देंगे तो हम लोगों का इधर क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए इधर हम लोगों का एक उधर पाँच, इधर हो जाएगा माइनस दो और प्लस क्या पाँच। तो जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच और पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों, दस, दस में दो जाएगा तो हम लोगों का क्या आ जाएगा, आठ। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस तरीका को आप समझ लीजिए, यहाँ पर हुआ क्या कि जैसे ही भागा है तो कटेगा कि नहीं, तो पाँच और पाँच जुटेगा। यहाँ पर बहुत सारा स्टूडेंट पाँच पाँच कटा देते हैं और कहेंगे कि दो ऑप्शन में, बल्कि पाँच और पाँच जुट जाएगा, क्योंकि उधर तो पाँच रहा इधर पाँच, दस और दस में दो घट जाएगा तो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने दिया गया है कि चार उत्तर आकृतियों में से यहाँ पर क्या कर रहा है कि चार उत्तर आकृतियों प्रश्न आकृति दिए गए टुकड़ों से बन सकता है। आखिर इस सब टुकड़ा को मिला लीजिए, ये फिगर बन सकता है, ये फिगर बन सकता है, ये फिगर, कौन सा फिगर बन सकता है दोस्तों, यही बात आपको बताना है। तो हम आपको तरीका बता रहे हैं कि इस प्रश्न का आंसर कौन सा हो जाएगा। देखिए जैसे यहाँ पर एक त्रिभुज है और त्रिभुज में भी इस तरीके से थोड़ा सा घुमा के दिया है, तो यहाँ पर तो ये नहीं हो सकता है। उसी प्रकार से देखिए इसमें हाँ तो कहाँ बन रहा है यही आपको गौर करना है। तो ये देखिए यहाँ पर हूबहू इसी तरीके का आकृति दिख रहा है दोस्तों, इधर से इधर से, और ये देखिए यहाँ पर जैसे ही करेंगे यानी कि इधर से इस तरीके से हो जाएगा और यहाँ पे इस तरीके से हो जाएगा। उसी प्रकार से देखिए एक त्रिभुज यहाँ पर भी आपको दिख जाएगा, यानी कि इसी में दोस्तों नीचे में क्या बन जाएगा, एक त्रिभुज। ये देखिए इस तरीके से एक त्रिभुज बन जाएगा। तो ये दोनों फिगर तो हूबहू बन गया। उसी प्रकार से दो को त्रिभुज, तो दो को त्रिभुज आपको कहाँ दिख रहा है, ये देखिए यहाँ से और इधर से करेंगे तो दो को त्रिभुज इधर से इस तरीके से, और यहाँ पर देखिए हम लोगों का नीचे एक आयत जैसा बना है तो इस तरीके से बन रहा है। तो इस प्रश्न का आंसर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा दोस्तों, दूसरा सही हो जाएगा, बाकी कोई ऑप्शन नहीं सही हो पाएगा। इस प्रश्न का आंसर दूसरा क्या हो जाएगा, सही। क्यों? क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा आयत पे गौर करना कि आयत थोड़ा सा इस तरीके से थोड़ा सा ऊंचा बना है, बाकी सभी फिगर में इस तरह छोटा छोटा आयत इस तरीके से कर दिया था। ये वाला आयत नहीं बल्कि फिगर में जिस तरीके से दिया है उस तरीके से, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर दूसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। आप ध्यान से देखिए, अच्छे से देखिए, बिल्कुल आपको समझ में आएगा कि ये फिगर देखिए यहाँ पर मिल रहा है, उसी प्रकार से ये फिगर इसके नीचे हो रहा है, और दो त्रिभुज तो इधर से यहाँ पर देखिए इधर से करेंगे और इधर से करेंगे तो दो त्रिभुज यहाँ पर बन रहा है और नीचे एक आयत है तो आयत बन रहा है। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर दूसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, बाकी कोई ऑप्शन नहीं होगा, क्योंकि इस सब में सभी में आयत क्या कर दिया, एकदम छोटा छोटा कर दिया, तो इस तरीके से आयत थोड़ी होगा, बल्कि यहाँ पर जैसा आयत दिया है तो इस तरीके से आयत होगा, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर दूसरा सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने आठवां नंबर क्वेश्चन दिया है कि दिए गए विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो शब्दों में शामिल अक्षरों से बन सकता है। यहाँ पर देखिए दो तरीके से प्रश्न पूछा जाता है, कभी हम लोगों का बन सकता है और कभी नहीं बन सकता है। तो यहाँ पर पूछा है बन सकता है, तो कैसे बन सकता है, ये देखिए यहाँ पर गौर कीजिएगा कि कौन सा शामिल अक्षरों से बन सकता है, तो इसी में खोजना है। जैसे ये देखिए जी एल, तो जी उसके बाद हम लोगों का एल, उसके बाद ए, ए उसके बाद डी। तो देखिए डी वहाँ पर इसमें कहीं आपको डी नजर आ रहा है, ये जो वर्ड दिया है दोस्तों इसमें आपको कहीं डी नजर आ रहा है, नहीं हो रहा है, तो ये हम लोगों का नहीं बन सकता। उसी प्रकार एल ए, तो एल ए जेड वाई कहीं नजर आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो ये भी नहीं बन सकता। उसके बाद एल ई, तो एल और उसके बाद हम लोगों का ई, उसके बाद देखिए ए, तो ए हाँ ए, उसके बाद एस, तो एस कहीं वहाँ है ही नहीं, तो ई भी नहीं बन सकता। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। देखिए जेड भी वहां पर मिल रहा है, देखिए जेड हूबहू मिल रहा है, उसके बाद ई भी मिल रहा है, ए भी मिल रहा है, एल, तो देखिए एकदम हम लोगों का सारा लेटर उस पर मिल रहा है। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। वही बोल रहा था शामिल अक्षरों से बन सकता है, तो एक एक आपको लेटर देखना, जैसे जेड ई, देखिए जेड भी वहां मिल रहा है, उसके बाद ई भी मिल रहा है, ए भी मिल रहा है, एल भी मिल रहा है, उस सब उसमें जो गोल घेरा कर दिया हरा कलर में देखिए सारा मिल रहा है ऑप्शन नंबर फोर। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या होगा, सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने एक श्रृंखला दिया, एक सीरीज दिया है। तो सबसे पहले आप सीरीज को नोट कर लीजिए कि जैसे लिखा हम लोगों के सामने ए, उसके बाद क्या लिखा है दोस्तों ई, उसके बाद यहाँ पर कोमा लिखा है, उसके बाद एफ और जे, तो कर दीजिए, उसके बाद कोमा और इसी जगह क्वेश्चन मार्क और यहाँ पर लिखा है पी और टी। तो ये देखिए इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या भरेंगे, यही बात आपको बताना है। ए से यदि एफ पे जाएंगे तो कितना लेटर जोड़ना होगा, किसमें देखना है, ए बी सी डी में, क्योंकि ए के बाद B C D E F, तो यहाँ पर पाँच हम लोगों को जोड़ना होगा। कितना जोड़ना होगा दोस्तों, पाँच जोड़ना होगा, तो पाँच जोड़ दीजिए। उसी प्रकार से आगे जैसे बढ़ेंगे दोस्तों, ऐप में आखिर इस जगह क्या जोड़ेंगे, तो मान के चलिए इस जगह भी पाँच जोड़ देते हैं। तो ऐप के बाद हम जैसे ही पाँच जोड़ेंगे तो ऐप के बाद क्या होता है, तो देखिए ऐप के बाद हम लोगों का होता है जी एच आई जे के, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, हम लोगों का आ, के हो जाएगा। इस जगह पर क्या आएगा दोस्तों, हम लोगों का के आ जाएगा। उसी प्रकार के में जैसे ही पाँच लेटर जोड़ देंगे दोस्तों तो हम लोगों का देखिए पी हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इस प्रश्न का आंसर करना था कि कैसे कैसे किया। उसी प्रकार से ई देखिए ई से यदि जे पे जाएंगे तो कितना लेटर जोड़ना होगा, तो ई के बाद होता है F G H I J, तो यहाँ भी प्लस कितना करना होगा दोस्तों, आप पाँच लेटर प्लस कर देना होगा, तो आप प्लस पाँच कर दीजिए। उसी प्रकार से ये देखिए जे से इस जगह पर जाएंगे तो यहाँ भी प्लस कितना कर देना होगा, पाँच। तो जैसे ही इसमें पाँच प्लस करेंगे दोस्तों तो हम लोगों का यहाँ पर क्या हो जाएगा, आ, ओ हो जाएगा। जे के बाद देखिए ना के एल एम एन ओ, तो इस तरीके से पांच लेटर। उसी प्रकार से आगे जैसे ही पांच लेटर यहाँ पर प्लस करेंगे दोस्तों तो टी हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर के और ओ आएगा। ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन दसवां नंबर क्या कर रहा है, ये देखिए ये भी प्रश्न काफी बार देखे हैं कि अलग अलग सेट में कई बार रिपीट कर चुका है। दो तीन प्रश्न देख रहे हैं बराबर अलग अलग सेट में इधर से उधर रिपीट करते जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि इस आकृति का संबंध इस तरीके से है, तो उसी प्रकार से इस आकृति का संबंध क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर ये दोनों आकृति में बताना है कि कौन सा होगा। तो देखिए हम आपको बता दें यहाँ पर कैसे किया दोस्तों कि पहला आकृति दूसरा, ये देखिए जैसे अगर ऊपर में इस तरीके से करके लिखा है, ये देखिए गौर कीजिएगा कि आखिर यहाँ पर कि अगर यहाँ पर इस तरीके से करके दिया है दोस्तों तो यहाँ पर क्या किया, इसी तीर को इधर से करके लिखा है। तो उसी प्रकार से जब यहाँ पर ये देखिए ऊपर से तीर है तो यानी कि यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी कि उल्टा करके लिखा है, ऊपर से है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, नीचे से हो जाएगा, यानी तीर का निशान किधर से हो जाएगा दोस्तों, नीचे से इस तरीके से हो जाएगा। उसी प्रकार से अब देखिए देखते चलिए ध्यान से, अब यहाँ पर ये देखिए अगर ये नीचे से क्या है तो ये इधर से कर दिया, उधर से है दोस्तों तो अब इसको इधर से कर दिया, तो उसी प्रकार से ये इधर से है तो अगला वाला आकृति हम लोगों का किधर से हो जाएगा दोस्तों, इधर से हो जाएगा। और तीर नीचे से है तो यहाँ पर देखिए अगर ई साइड में था तो इधर से ई साइड, अगर ऊपर है तो ई क्या हो जाएगा दोस्तों, ऊपर से हो जाएगा। तो इस तरीके से होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न, बाकी कोई ऑप्शन सही नहीं होगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, सही है। पहला का संबंध दूसरा, देखिए एक फिगर दूसरे फिगर को उल्टा करके इस तरीके से दिया है, तो इसी प्रकार से यहाँ पर जब इसको करेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। आप समझने का प्रयास कीजिए यहाँ पर कैसे करते जा रहे हैं और कैसे इस प्रश्न का आंसर निकलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया है कि दिए गए समूह में यहाँ पर क्या कर रहा है दोस्तों, भिन्न की पहचान कर रहा है। भिन्न का मतलब चार में से तीन किसी तरीके समान, एक अलग। देखिए कभी कभी भिन्न पूछेगा, कभी बेमेल आकृति देके पूछता है, कभी हम लोगों का शब्द देके पूछता है, ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए। तो देखिए यहाँ पर अंक वाला अगर कभी प्रश्न रहेगा तो अंक वाला में सबसे पहला लॉजिक क्या है दोस्तों, वर्ग और क्या देखना होता है हम लोगों को, घन। अगर ई नजर नहीं आएगा तो फिर आपको क्या देखना होगा, अभाज्य संख्या। यहाँ पर क्या देखना होगा, अभाज्य संख्या। ये भी नजर नहीं आएगा तो फिर आपको क्या देखना होगा दोस्तों, सम और क्या देखना होगा, विषम देखना होगा। और ई भी नहीं आएगा तो फिर आपको क्या देखना होता है, विभाज्यता का नियम। एक एक रूल आपको बता रहे हैं, बस एक बार आप बेसिक बात को पकड़ लीजिए फिर कभी गलती नहीं होगा। तो पहले वर्ग घन देखेंगे, फिर अभाज्य संख्या, सम विषम, फिर विभाज्यता, फिर क्या देखेंगे दोस्तों, अंकों पर आधारित। यही पांच रूल पे सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, सबसे ज्यादा बार। तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर देखा जाए तो ई हम लोगों का क्या है दोस्तों, चार का क्या है, स्क्वायर है। ई हम लोगों का क्या है दोस्तों, पाँच का क्या है, स्क्वायर है। ई देखिए उसी प्रकार से ई क्या है दोस्तों, हम लोगों का आठ का स्क्वायर है। उसी प्रकार से ई क्या है दोस्तों, हम लोगों का नौ का स्क्वायर। उसी प्रकार से ई क्या है हम लोगों का छः का स्क्वायर। ई क्या है दोस्तों, हम लोगों का सात का स्क्वायर। लेकिन ई तो हम लोगों का दस का स्क्वायर, लेकिन ई किसका स्क्वायर, ई किसी का स्क्वायर नहीं होगा, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए 110 किसी का स्क्वायर है ही नहीं, बाकी सभी हम लोगों का स्क्वायर है, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, सही। चाहे भिन्न रहे, विषम रहे, बेमेल, तीनों का मतलब एक ही होता है कि चार में से तीन किसी तरीके समान, एक अलग। तो चार में से तीन देखिए समान हो गया, एक अलग, बाकी सभी स्क्वायर है, लेकिन इसमें एक को एक तो स्क्वायर है तो एक तो का स्क्वायर नहीं है, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने कथन और निष्कर्ष से संबंधित प्रश्न दिया गया। ये देखिए कह रहा है कि कुछ फोन जो है घड़ियां हैं और सभी घड़ियां क्या है दोस्तों, बंदूकें हैं। तो ये देखिए कुछ फोन, तो सबसे पहले यहाँ पर कर लेते हैं कि कुछ फोन हम लोगों का क्या है दोस्तों, यहाँ पर क्या कर रहा है कि कुछ फोन जो है हम लोगों का क्या है, घड़ियाँ हैं। तो इस जगह पर सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं दोस्तों कुछ फोन जो है हम लोगों का क्या हो जाएगा, घड़ियाँ। तो यहाँ पर लिख लेते हैं कुछ फोन क्या हो जाएगा दोस्तों, घड़ियाँ हो जाएगा। तो इसका डायग्राम इस तरीके से जाएगा और इसमें क्या हो जाएगा इस तरीके से। उसके बाद क्या करा है कि सभी घड़ियां, यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों कि सभी घड़ियां जो है बंदूकें हैं, यानी सारा घड़ी जो है अब किसके अंतर्गत चला जाएगा, तो बंदूक के अंदर। तो यहाँ पर कर लीजिए दोस्तों सभी घड़ी क्या हो जाएगा हम लोगों का बंदूक है। आप अपने से ट्राई करने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर इस सभी घड़ी अब किसके अंतर्गत चला जाएगा, बंदूक के अंतर्गत चला जाएगा। तो इस तरीके से हो गया। अब यही बात हुआ हम लोगों का कथन से। अब निष्कर्ष में पढ़िए और करते चलिए। करा कि यहाँ पर क्या पूछा गया है निष्कर्ष में, करा कि सभी बंदूकें हम लोगों का घड़ियां होती है, सभी बंदूकें घड़ियां होती है। क्या सभी बंदूकें जो है हम लोगों का घड़ी के अंदर, क्या ये बंदूक घड़ी के अंदर गया है क्या, सभी बंदूक क्या घड़ी के अंदर में है क्या, नहीं है सर। सब तो बंदूक घड़ी के अंदर में कहाँ, बल्कि सब तो बंदूक नहीं, बल्कि हम लोगों का घड़ी जो है बंदूक के अंदर। वहां करा कि सभी बंदूकें घड़ी घड़ियां हैं, यानी क्या बंदूक सब तो घड़ी के अंदर में है, नहीं है सर। तो इसीलिए ये प्रश्न क्या क्या हो जाएगा, आंसर ये वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए कुछ फोन जो है, कुछ बंदूकें फोन, हाँ तो बंदूक का हिस्सा देखिए कुछ फोन में गया है कि नहीं, ये देखिए कुछ हिस्सा गया है कि नहीं, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर दूसरा वाला सही होगा। तो केवल निष्कर्ष दूसरा निकाला जा सकता है, ऑप्शन नंबर आपका दूसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे कि यहाँ पर क्या हुआ है कि इस तरह कथन निष्कर्ष वाले को आप समझना होगा थोड़ा सा कि वहां पर पहला वाला निष्कर्ष में है कि सभी बंदूकें, क्या सब तो बंदूक घड़ी के अंदर में गया है, सब तो बंदूक क्या घड़ी है क्या, नहीं है, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर पहला गलत हो जाएगा। और पहले दूसरा वाला कह रहा है कि कुछ बंदूक है, तो देखिए बंदूक का हिस्सा कुछ फोन में है, तो इसीलिए दूसरा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने तेरह नंबर क्वेश्चन दिया है कि कौन सी संख्या तीनों ज्यामितीय आकृति में साझी है, यानी कि तीनों आकृति में आपको क्या निकालना है कि तीनों आकृति में दिख रहा है। तो यहां पर देखा जाए दोस्तों कि कौन सा ऐसा है जो कि तीनों आकृति में दिख रहा है। तो ये देखिए अगर यहाँ पर देखा जाए दोस्तों ये छह जो दिख रहा है ये देखिए सभ्य आकृति में, यानी हम लोगों का किसमें, वृत्त में भी है, त्रिभुज में भी है, आयत में भी। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। यानी कह रहा है कि कौन सा तीनों ज्यामितीय आकृति में, तो तीनों में देखिए छह जो है तीनों आकृति में, बाकी देखिए कोई संख्या ऐसा नहीं, अगर चार लेंगे दो लेंगे तो ये सब कोई दो आकृति में आ रहा है, एक आकृति में नहीं। छह क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का आंसर, क्योंकि यहाँ पर बोला है कि तीनों ज्यामितीय आकृति, तीनों का मतलब तीनों फिगर में आना चाहिए, तो छह ही ऐसा संख्या जो तीनों में दिख रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने देखिए फिर किस तरह का, अब देखिए पहले बेमेल विषम इस तरह अलग अलग, अभी यहाँ पर क्या लिखा है शब्द मिल गया था, अलग अलग टाइप से इस तरीके के प्रश्न पूछे गए हैं। तो देखिए जब भी देखते हैं तो दो से तीन प्रश्न इस तरीके से आ जाते हैं। दिए गए समूह में विषम की पहचान, तो फिर अब देखिए विषम का मतलब ये होता है कि चार में से तीन किसी तरीके समान, एक अलग है। अब यहाँ पर देखिए जनवरी है, यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों फरवरी, यहाँ पर जुलाई, यहाँ पर बताना, जल्दी इस video को पॉज कर लीजिए और अपने से ट्राई कीजिए कौन सा आंसर होगा।
तो ये देखिए हम आपको बताते हैं कि जनवरी कितने दिन का होता है, इकतीस दिन का होता है, जुलाई कितने दिन का होता है, इकतीस दिन का होता है, दिसंबर कितने दिन का होता है, इकतीस दिन का होता है, लेकिन फरवरी यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठाईस या क्या हम लोगों का उनतीस दिन का होता है। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए सभी हम लोगों का यहाँ पर इकतीस दिन का हो गया, लेकिन एक वो देखिए फरवरी अट्ठाईस या यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, उनतीस दिन का हो जाएगा। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बस तरीका को समझना है कि फरवरी 28 या 29 दिन, बाकी सभी 31 दिन का, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन दिया है। ये देखिए सीटिंग अरेंजमेंट से दिया गया है, लेकिन आप कर लेंगे, आप घबराएंगे नहीं कि इस तरीके के प्रश्न हमसे तो होता ही नहीं, आप ये नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको एक बार समझना है फिर आपसे जरूर बनेगा। करें A B C D E, पांच लड़के एक वृत्त में बैठे हैं और वृत्त में बैठे हैं, कह रहा है कि ई बी के दाईं ओर बैठा है और ए डी ई के बीच में बैठा है, तो इस तरीके से कहा। तो देखिए यहाँ पर ये नहीं कहा है कि वृत्त के बाहर बैठा है कि वृत्त के अंदर, ये बात बोला है कि आप कैसे कह सकते हैं कि मान के चले कि हम वृत्त बना लिए, ठीक है, इस तरीके से। अब वृत्त के बाहर देख रहा है कि किधर देख रहा है, नहीं देख रहा है, ये हम लोगों को मालूम है क्या, यानी कितना लोग है दोस्तों, पांच लोग। अगर नहीं, अगर कहा जाए तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, वो हमेशा कहाँ देखेगा, अगर इसमें नहीं कहा है कि अंदर की देख रहा है कि बाहर की ओर बाहर की ओर देख रहा है, तो हमेशा हम लोग अंदर की तरफ ही दिखाएंगे। क्या करेंगे दोस्तों, हमेशा हम लोग क्या करेंगे, अंदर की ओर ही दिखाएंगे, यानी इस तरीके से होगा, यानी इधर हो जाएगा, उसी प्रकार से इधर देखेगा, यानी पांच लोग है ना, ए बी सी डी, हाँ तो पांच लोग है तो पांच लोग बैठा दे, सब अंदर की ओर देखेगा, इस तरीके से कर लीजिए दोस्तों, और एक यहाँ पर कर लिया। अब सबको बैठाना होगा, पांच लोग हो गया तो सबको बैठाइए। तो बोल रहा है कि ई जो है हम लोगों का यहाँ पर बोल रहा है इस जगह से शुरू हुआ है कि सी जो है ई के ठीक बाईं ओर है, यानी सी जो है दोस्तों हम लोगों का सी जो है ई के ठीक, यानी सी यहाँ पर अगर कर लें, सी जो है ई के ठीक क्या है दोस्तों, क्योंकि अगर अंदर की ओर देख रहा है तो सी का इधर हो जाएगा हम लोगों का बाईं ओर, ठीक है। उसके बाद देखिए अब हम लोगों के सामने कर रहा है ए जो है डी और ई के बीच में बैठा है, यानी ए जो है दोस्तों, ए जो है हम लोगों का डी और ई के बीच में, तो ए मान के चले कि इस जगह पर ध्यान देते हैं कि ए जो है डी और ई के बीच में, तो ए यहाँ पर अगर बैठा दिए तो इस जगह पर ए जो है, ये देखिए ए जो है डी और ई के बीच में, तो इस जगह बैठा देते हैं, यानी ए बैठ गया, ए जो है बोल दिया है कि डी और ई के बीच में बैठा है, ये बात क्लियर हो चुका है। तो एक आदमी बच रहा है, कौन, ए बी, आ, हम लोगों का, हाँ बी बच रहा है, तो बी इस जगह बैठ जाएगा, हो गया, बस इतना ही करना था। इसी के चलते यहाँ पर बहुत सारा स्टूडेंट धमाधम स्किप कर दे रहे हैं, कह रहे हैं हमसे नहीं हो पाएगा, हम तो कर ही नहीं पाएंगे ऐसे प्रश्न, बस इतना सा ही फिगर बना था और आंसर हो गया। ये देखिए हो गया। तो अब कह रहा है कि सी के ठीक बाईं ओर कौन बैठा है, तो सी के ठीक हम लोगों का बाईं ओर कौन बैठा है दोस्तों, बी बैठा है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। देखिए ना सी के ठीक बाईं ओर, यहाँ पर क्या कह रहा है कि सी के ठीक बाईं ओर, क्योंकि सी का दायां जो है इस साइड है और सी का बायां क्या है दोस्तों इस साइड है, तो बाईं ओर पूछा जा रहा है तो बी हो जाएगा। फिर कह रहा है बी और डी के बीच में कौन है, तो बी और डी के बीच में देखिए दोस्तों बी और डी के बीच में हम लोगों का यहाँ पर देखा जाए तो कोई नहीं है। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा डी। देखिए ना बी और डी के बीच में कोई व्यक्ति है क्या, नहीं है, तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस तरीका को समझिए, आप रटिए नहीं कि ऐसे प्रश्न आए तो हम कैसे करेंगे। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है दोस्तों हम लोगों के सामने, यहाँ पर दिशा डायरेक्शन से संबंधित दिया है। तो सबसे पहले दिशा में क्या होता है कि एक साइड में आपको समझना होगा कि इस साइड में हम लोगों को किसी भी हालत में क्या करना है दोस्तों, पूर्व लेना है। इधर क्या लेना है, पूर्व। इसके अपोजिट में हम लोगों को क्या लेना है दोस्तों, पश्चिम लेना है। और जस्ट इसके ऊपर में क्या लेना है दोस्तों, उत्तर लेना है। और जस्ट इसके नीचे क्या लेना है हम लोगों को, दक्षिण। अभी आप देखते चलिए तभी समझ में आएगा, ऐसा नहीं कि अभी कहे और समझ गए। यहाँ पर जिधर तीर का निशान हुआ ये हुआ पूरब, इसके अपोजिट पश्चिम, ऊपर में क्या हो जाएगा हम लोगों का उत्तर, और नीचे क्या हो जाएगा दोस्तों, दक्षिण हो जाएगा। इतना बात आपको समझे तो अब हो जाएगा। श्रीमती किरण कह रहा है कि कह रहा है कि कोलकाता से चलते हैं और वह छह किलोमीटर पश्चिम की ओर चलता है। पश्चिम किधर है, इस साइड है, देखिए पश्चिम का तीर इधर है तो पश्चिम इधर चल जाएगा छह किलोमीटर। उसके बाद वो फिर कह रहा है दोस्तों हम लोगों का दाईं ओर घूमता है, तो दाईं ओर घुमा दीजिए, तो इस तरीके से दाईं ओर जैसे ही घुमाएंगे तो चार किलोमीटर चला, तो दाईं ओर जैसे ही घुमाएंगे तो चार किलोमीटर चला। उसके बाद फिर कार अपने दाईं ओर मुड़ा, ये देखिए दाईं ओर यहाँ से मुड़ेगा तो यहाँ तक कितना चलेगा, छह किलोमीटर चलेगा। तो वही फिर कह रहा है कि आरंभिक स्थल से कितना दूर, यानी कि आरंभिक स्थल कहाँ से, यानी इस जगह से स्टार्ट किया था इस जगह से, तो इस जगह से कितना दूर हो जाएगा, इस जगह से कितना दूर हो जाएगा, तो चार किलोमीटर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे कि इतना बड़ा क्वेश्चन रहे तो हमसे नहीं हो पा रहा है, लेकिन एक बार आप समझ जाएंगे फिर कितनों बड़ा क्वेश्चन रहे तो आपसे जल्दी ही बन जाएगा। खाली पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण दिशा को याद रखिए कि पश्चिम इधर है तो पश्चिम इधर चलेंगे, फिर चार किलोमीटर आप पश्चिम की ओर देख रहे हैं तो आप देखिए दायां हाथ किधर है, तीर अगर मुंह इधर किए तो दायां हाथ देखिए उधर हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर तीर इधर गया तो इधर मुंह वहां पर कीजिए, तीर के बाद दायां हाथ किधर है बायां, इस तरीके से मोड़ते चले आपका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप सारे प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार है दोस्तों, सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा होगा, सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में घंटी का निशान दिख रहा होगा उसमें ऑल का वाला सेलेक्ट कर दीजिए ताकि जब भी video डालेंगे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सब्सक्राइब करना मत भूलिए दोस्तों, क्योंकि हमारा चैनल एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट उस तरीके के कंटेंट क्वेश्चन करवाते हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट करते हैं और पूछे जाते हैं। ओके दोस्तों, thank you. फिर आप लोगों से अगले video में मुलाकात होगी।
Allí.